यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ लगजरी कार बनाने वाली कमपनी पॉर्शा इंडियान मार्कित में अब अपनी इलेक्टिकल कार को लॉंच करने जा रही है आपको बता दे कि कमपनी की एक अधिकारी ने इस चीज की घोशना भी कर दी है कि वर्श 2020 की शुरुवात में कमपनी इलेक्टिकल कार को लॉंच करेगी पॉर्शा फॉल्स वेगन ग्रुप की ही कमपनी है भारत में पॉर्शा ने वर्श 2012 में अपना कारोबार शुरू किया था भारत में हैं कमपनी अपनी एक खास जगा बनाने में सफल रही है पॉर्शा की अपनी देश जर्मनी से बाहर कोई भी manufacturing या फिर assembling unit नहीं है इसलिए अभी तक कमपनी भारत में पूरी तरह से इंपोर्ट की गई कारे ही बेचती है पॉर्शा इंडिया के डिरेक्टर पवर्शेटी ने PTI से इस बारे में बात करते हुए यह भी कहा कि वर्श 2020 के starting में वो इस काड़ी को launch करेंगे 2019 के आखरी महीनों में इस कार को globally launch करने के बाद इस कार को भारत में भी launch किया जाएगा